आज मैं आपके बीच हूँ एक और सफल कहानी के साथ। और Soniya हमारे पास पढ़ने वाली एक स्टूडेंट हमारे बीच में है। बहुत मेहनती, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया, गांव से डेली टेम्पो में बैठ के आना, घंटों घंटों यहाँ सोनीपत ब्रांच पे अपना समय देना, और अगर संडे को बुलाई क्लासेस तो संडे को भी आई। दो छोटे बेटे इसके पास थे, परिवार बहुत अच्छा था, कोऑपरेटिव था, हस्बैंड और मदर इन लॉ दोनों ने मिलकर सहयोग किया और इसीलिए Soniya आज हमारे बीच में है दो दो सरकारी नौकरियों के साथ। तो Soniya कैसे सरकारी नौकरी तक पहुंच पाई, और हुआ तो इसका एग्ज़ाम दिल्ली पुलिस का भी क्लियर था, हरियाणा पुलिस का, दुर्गा शक्ति वगैरह का भी था, लेकिन उसमें फिर फिजिकल में, क्योंकि आप समझ सकते हैं गांव में जो बच्चा रहता है, कोई लड़की है जिसके दो दो बेटे हैं, अपने ऊपर काम करने का समय नहीं मिल पाता, फिजिकली उतना फिट नहीं हो पाते, तो वहाँ फिजिकल में थोड़ी सी कसर रह गई। पर कोई बात नहीं, फिर इसने अपनी तैयारी काम आई इसकी और आज ये हमारे बीच में है। इलेक्शन कमीशन में क्लर्क की पोस्ट पर इसका सिलेक्शन हो गया। करनाल में इसकी पोस्टिंग है, मंडे को जाना है इसलिए मिलने आ गई थी। पुराने टाइम से हमारे साथ जुड़ी हुई थी और हर स्ट्रगल में जो बच्चे 2020 से और 24 के बीच में ICS में थे, उन लोगों ने बहुत स्ट्रगल किया। आने वाली पीढ़ियां अगर समझ पाएंगी तो वो उनके लिए थैंकफुल फील करेंगी, क्योंकि जब सरकार अपनी नीतियों में कहीं ना कहीं गड़बड़ियां कर रही थी, तब ये वो बच्चे थे जो सड़कों पर उतरे, जिन्होंने सेंटर्स खुलवाने के लिए, कोचिंग्स खुलवाने के लिए, स्कूल्स खुलवाने के लिए संघर्ष किया और ज्ञापन सौंपे, अपने आसपास में डीसी ऑफिस में गए, पैदल यात्राएं की, न जाने कितनी कोशिशें की, कभी भरी दोपहरी में, कभी ठिठुरती ठंड में। ये वो बैच थे जिसने बहुत संघर्ष भी किया और पढ़ाई भी की। पर देखिए ईश्वर की बड़ी कृपा रही, इनमें से ज़्यादातर के हाथ में आज दो दो तीन तीन सरकारी नौकरियां हैं और ये अपनी मर्जी की नौकरी एक छोड़ के दूसरी कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा लगता है जब इस तरह के बच्चों से मिलते हैं। याद आता है वो स्ट्रगल का दौर जब हम पैदल पैदल यहाँ से सोनीपत सेंटर से सभी स्टूडेंट्स को लेके मार्च पास्ट करते हुए और पहुँचते थे डीसी ऑफिस में, वहाँ फिर धरना प्रदर्शन होता था, नारे लगाने पड़ते थे, सरकार को जगाने के लिए काम करना पड़ता था। बहुत साथ दिया स्टूडेंट्स ने और तभी ये सब संभव हो पाया। बीजेपी तीसरी बार आई है और उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छा काम करेगी और बच्चों को 2024 से 29 तक जो इच्छा है इनकी कि हम पढ़ें और लग जाएं, हम मेहनत करें और अपनी पुरानी जो वो पीढ़ी दर पीढ़ी गरीबी की कहीं ना कहीं मार पड़ रही है उसको दूर कर दें। देखिए, एक सरकारी नौकरी किसी गरीब इंसान के परिवार में जो मजदूरी करते हैं, मेहनत करते हैं, कहीं भट्टे पे काम करते हैं, कहीं रेहड़ी लगाते हैं, कोई छोटी मोटी नौकरी करते हैं, उनकी पूरी पीढ़ी को बदल देती है सिर्फ एक सरकारी नौकरी। जो पीछे से अमीर हैं, जिनका बैकग्राउंड तगड़ा है, उनके लिए सरकारी नौकरी फायदेमंद नहीं है, लेकिन जो बहुत मिडिल क्लास में भी लोअर ग्रेड में हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं हैं, वो सिर्फ और सिर्फ योग्यता के दम पे सरकारी नौकरी हासिल कर सकते हैं। तो उन बच्चों के लिए लाइफ सच में बदल जाती है। और ऐसी बहुतायत है भारत में, हरियाणा के गाँव में, यूपी के गाँव में, राजस्थान के गाँव में आज भी लगभग क्राउड ऐसा ही है जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और जिनके बैक पे ज़्यादा पैसा नहीं है। बस एक सपोर्टिव सी फैमिली मिल जाए और थोड़ी सी मेहनत करने के लिए सही डायरेक्शन मिल जाए तो ये बच्चे अपनी ज़िंदगी को, आने वाली पीढ़ियों को समाज सोसाइटी में एक जगह दिलाने में कामयाब हो जाते हैं। तो चलिए, मैं तो बात करती रहती हूँ, Soniya से मिलते हैं। Soniya, तुम स्क्रीन पर हो और तुम्हारी मदर इन लॉ भी स्क्रीन पर है। नमस्कार माता जी, आपका शुभ नाम?
नमस्कार। रोशनी।
रोशनी जी। रोशनी जी, आपने Soniya की ज़िंदगी में रोशनी भर दी।
ठीक है
कितने साल हो गए Soniya की शादी को?
जी, 10 साल हो गए।
10 साल पूरे हो गए। जब ये पढ़ने आती थी तो इसके पास दोनों बेटे थे शायद, तो फिर बेटों को कैसे आप पाला करती थी पीछे से?
हाँ, मैंने पाले जी।
तो कितने साल का था छोटा बेटा?
इसका छोटा बेटा मतलब कै साल का था मैंने?
4 एक साल का।
उस टाइम 4 साल का था।
4 साल
4 साल के बच्चे तो जिद्दी बहुत होते हैं, फिर सर्दी गर्मी बारिश, नहलाना धुलाना खिलाना पिलाना, दिक्कत तो आई होगी आपको?
जी। दिक्कत आई, फिर ये दिक्कत आई और कामयाब होगी।
हाँ, दिक्कत जो है आपके चेहरे की मुस्कान बता रही है कि वो दिक्कतें आपको दिखाई ही नहीं दी, क्योंकि आपकी जैसे ये आपने किया कि भाई बहू को पढ़ा दूंगी, लोग कहते हैं ना यार बहू का भी क्या पढ़ाना, बेटी को तो कोई पढ़ाए, बहू का भी क्या पढ़ाना है।
हाँ, बतेरे का मत है जी, अगर धक्के खान जावा है कुछ ना है नहीं, यहाँ ढूंढ के बैठ जाएंगी।
हाँ,
मैं कुछ ना बेबे, मैं देखी जाएगी जो कुछ होगा, मैं अगली ने कहा और बतेरे क्या करती
अच्छा लोग कहते थे, अच्छा लोग जो है कान भरते थे कि ये धक्के खाने जाती है। तो कभी कभी मन में आता था कि हाँ कहीं धक्के ही खा के वापस आ जाती हो।
ना जी, मेरे कदे मन में नहीं आई, बुझ ली ये रही Soniya नु करती ना, मैं पढ़ा दे, पढ़ ले बेटी, कितनी है पढ़ ले, मैं आप कर लूंगी काम।
नहीं आई। हाँ। तो पैसों की दिक्कत तो आती होगी फीस वीस भरने में?
फीस की दिक्कत जी, मजदूरी करके अपना पढ़ा दूँ थी, जो तेरे पे लिया उधारे उस पे लिया, फिर अपनी दिहाड़ी करके दे दूँ थी।
दिहाड़ी मजदूरी करके आपने बहू पढ़ाई।
हाँ जी, पैसे था ना जी, कभी किराया भी ध्यान उधारा लिया के दिया करती, कोई नहीं होता मड़ा भी
अच्छा, मतलब किराए के पैसे भी नहीं होते थे तब उस टाइम पे। फिर जैसे बेटी।
एक बार तुमने फीस के कारण ही तो छोड़ा था पढ़ने आना ना, तुमने मेरे से बात की थी, मैं बाद में दे देना,
Yes ma'am. हाँ सर। हाँ सर।
जी।
है ना।
हाँ सर।
पता क्या हुआ था, जो मतलब बड़ा बेटा मेरा चला गया था, ये को ले रहा था, वो कुछ गलत कहानी सी थी किसी की, उसने बैठा ले गया।
हम्म
3 साल में वो बाहर रोए जाती पीटे जाती नु अपना आंधी होगी रो रो का।
हम्म
फिर यार करती एक माँ फीस, कई बार इसकी माँ ने भी दी फीस है, उन्होंने बोली मैं दे दूंगी चौधरी, कोई दिक्कत ना है।
हम्म।
फिर 3 साल बाद होया और पानी पतराने लग गया। फिर इन्हें एक बामण था जो 90 करोड़ रुपया लेके भाजा था, इनने फिर 60 लाख ला दिए उसके द्वारा, 17 लाख रुपये हमारे घर के थे।
अच्छा।
फिर इन्हें सारे उसके द्वारा लगा दिए, तेरे मेरे पर ले लेकर लगा दिए। 42 लाख रुपया लोगों का सर हो गया जी। 2 तो प्लाट बेचे ही भी,
अच्छा, आपकी मतलब जमीन भी बिक गई।
हाँ 2 प्लाट अपना बैठा डले डोडो ले रखे थे, हम भराई करते, बर्तन बनाते, दिहाड़ी मजदूरी करते, लकड़ी भी काटता इसका पापा।
हम्म हम्म
फिर ले नु माने सारे वो सब कुछ लगा कर ना, नु मान 42 लाख रुपए में था अपना 10 लाख रुपए, 10.5 लाख रुपए दे दे, 31.5 लाख रुपए तो आज भी हमारा कर्जा खड़ा है।
हम्म। अच्छा, आज भी कर्जा है।
हाँ, लोग है ना नु कह दिए जो आपके दे दिए मास्टर जी हैं, इसके दे दिए, मेरे ना दिए, इसका प्लाट लिखवा दिया, मेरा लिखवाया, यो घर हमारा लिखवा दिया, मैं काम की जाऊंगी हैं।
हम्म हम्म। सही बात है।
जो और गौर थे कोई दे नहीं रहा, हम फिर भी नु कह रही हैं हम देवेंगे सबकी, और देवेंगे हाँ देख मेरा बेटा भी बाहर आ गया, उसका भी पोता हो गया, मेरी बहू भी लागी, सारे हो गए ना, हम सब के देंगे जी पैसे, पैसे किसी के नहीं रखते।
चलो ईश्वर ने आप लोगों को, अब जैसे बहू को पढ़ा लिखा के आपने, देखो समय बुरा तो किसी पे भी आ जाता है, लेकिन उस समय को काट के आपने उस टाइम पे बहू को मेहनत करने के रास्ते पे लगाया, इसकी फीस भरी।
और 2.5 करोड़ रुपया तो जी मेरे जेठ के बच्चा ला रखा था, उन्हें देख देख कर दो संभाल कर कोठी बना ली, उन्हें देख देख कर ना मतलब माइन का सब कुछ हो गया, दो दो गाड़ी ले ली।
हम्म हम्म हम्म।
जब मारा लगा दिए 60 लाख का, हमारी भी नहीं कोठी बन जाएगी, गाड़ी ली जाएंगी, ले 60 लाख ते बामन बाज गया हो गई ना पुरान माटी।
वो डूब गए। हम्म।
ये वो ना गोली भी खा ली एक ना
ये तो है ही। ऐसा पैसा तो ना कभी कभी फबता है, ये मतलब बिना मेहनत का पैसा फबता कम है।
गोली खा ली थी एक ना हरी बारे रे माटी हो रही उनकी कति बहुत बुंडी।
तो उस मुसीबत से फिर आपको उतरने का, निकलने का रास्ता ही दिखा कि Soniya को पढ़ा दें।
हाँ कोठी भी बिक ली उनकी, कोठी लोग ले गए
फिर ऐसा दिखा है कि Soniya को पढ़ा दें तो शायद ये बहू जो है कामयाब हो जाए।
ना जी। नु है देखे इसमें जैसी मैंने पढ़ाई थी, मेरे आगे भी आगे इसके आगे आपकी भी वाह बात, आपने भी मेहनत करी, आपका भी उसका सेंटर का नाम ऊंचा है, सब जितने भी जाना सब नु ऐसे ऐसे सेंटर बहुत अच्छा है, सबके बच्चे लागा है, है ना।
हम्म चलो बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप भी,
और पढ़ाई तो जी अभी भी नहीं रोक रही, ये भी अनु मैं पढ़ लूंगी, बेशक पढ़ ली बेटी, मैं कर लूंगी काम।
हाँ Soniya, अब तो दो दो नौकरियां तुम्हारे हाथ में हैं।
Yes ma'am.
अब जो है कब मंडे को जाना है ज्वाइनिंग करने?
Yes ma'am, Monday को join.
कहाँ आई है Joining?
Election commission ma'am, election office Karnal में।
Karnal में।
हाँ मैम।
तो करनाल में अब जाना शुरू हो जाओगी। बेटों का क्या रिएक्शन था जिस दिन रिजल्ट आया, भाई मम्मी को दूसरी सरकारी नौकरी मिल गई?
Yes ma'am. मैम वो छोटे बच्चे हैं अभी, उनको इतना होता नहीं, लेकिन वो बोलते हैं मम्मी आपकी नौकरी लग गई अब तुम्हारे लिए ला दो।
ये बच्चे पर नाट रहे हैं।
मैं कहा बेटा सैलरी आ जाने दे तब लेके आऊंगी।
<laughs> अच्छा, मतलब फरमाइश करने लग गए बेटे हैं।
हाँ हाँ मैम, छोटा बेटा ऐसा बोल रहा है मैं तो अपना ना बर्थडे 20 मार्च का उसका बर्थडे कि मैं अपना बर्थडे वहाँ करनाल में ही मनाऊंगा, मेरे को अपने साथ लेके जाना।
अच्छा, उसकी प्लानिंग शुरू हो गई है कि मम्मी लग गई है तो मैं अपना बर्थडे बाहर ही
हाँ मैम। हाँ
बड़े की एक लड़की इसने ले रखी है,
मनाऊंगा। अच्छा, एक बेटी भी ले रखी है बड़े वाले उनकी।
इसका दो लड़के हैं, लड़का है।
हमारे पास ही रहते हैं मैम वो।
अच्छा चलो कोई नहीं, बेटी का करने से कुछ नहीं बिगड़ता।
हाँ यस मैम।
तो संघर्ष कैसा रहा Soniya? जैसे तुम्हें क्या लगता है जब तुम हमारे पास आई थी तब ये था कि मैं लग सकती हूँ?
मैम मुझे नहीं लगता था कि मैं लग सकती हूँ, क्योंकि जैसे और भी जैसे एक तो ये था ना आईसी सारे कुछ ना करवाते, जैसे एक दो ने बोला कुछ नहीं करवाते, फिर ये था चलो अपने घर पे ही पढ़ लूँ।
हम्म हम्म
12th ही तो की थी मैम, वो भी 2-3 महीने पढ़ के तब की थी।
हम्म।
तो उसके बाद
तुम तो आई जब तो अपने घर से शादी करके तो 10वीं पास थी बस, बहुत छोटी थी, 10वीं पास करते ही शादी कर दी पिताजी ने।
yes ma'am. Yes ma'am.
16 साल की थी,
Yes ma'am.
हाँ, 16 साल की थी।
तो फिर
तब तो कोई गाइडेंस भी नहीं था भाई क्या पढ़ना चाहिए, कहाँ पढ़ना चाहिए।
यस मैम, कोई गाइडेंस नहीं थी मैम। मेरे हस्बैंड बोले कि अब पढ़ेगी, जैसे मैं पहले बोलती थी मुझे पढ़ा दो, तब उन्होंने मना कर दिया।
हम्म
2 साल के बाद बोले कि पढ़ेगी तू अब, जैसे बीजेपी आई उसके बाद उन्होंने बोला पढ़ेगी तू, मैं
3-4 साल के बाद पढ़ी थी फिर ये।
हम्म
कहा पढ़ लूँगी, अगर आप अब पढ़ा रहे हो तो मैं बीच में रुकूंगी नहीं। बस कि ये था कि मैंने उस टाइम पे इतनी समझ भी नहीं थी, लेकिन ये बात बोल दी थी कि मैं अब रुकूंगी नहीं अगर पढ़ाओगे तो।
हम्म हम्म
लेकिन वही बात थी, जब मुझे बोलते थे ना अब रहने दे, बोला कई बारी, जैसे 1 साल पूरा होने का है जब मैंने यहाँ पे सेंटर में एडमिशन लिया तो सोची भूल गए होंगे ये।
हम्म हम्म।
जैसे घर से जो पैसे लाती थी मैम देते थे घर वाले, उनको इकट्ठा करती थी, अपनी फीस वगैरह से मैनेज करती थी।
मतलब जो मम्मी और पापा भाई पैसे देते थे वो तुमने खर्च नहीं किए, फीस के लिए जोड़ लिए।
यस। नहीं मैम। Yes ma'am. फिर है ना बोले कि तेरा पूरा होने वाला है 1-2 दिन में, अब क्या करेगी?
ठीक।
मैं करना क्या है, मैं नेक्स्ट ईयर की एडमिशन ऐसे नहीं चलेगा, माँ मुझे 1 साल और दे ही दो तुम। मैं नहीं नहीं ऐसे नहीं चलेगा, हमारे पास कुछ नहीं है।
हम्म।
मैं कहा ना दियो था, मैं कहा मैं अपने आप कर लूँगी। फिर उसके बाद मैम मैंने दोबारा हंगा करके एडमिशन किया। फिर 2023 के दिसंबर में लास्ट तक मैम जैसे फाइनेंशियल कंडीशन बिल्कुल कमज़ोर हो गई थी, तो फिर बोलते कि प्राइवेट जॉब कर ले, प्राइवेट जॉब कर लेते मैम, तो वही बात है, काम ज़्यादा लेते हैं पैसे कम देते हैं तुम।
हम्म। 7-8 हजार से ऊपर कोई नहीं देता, 10,000 से ऊपर।
हाँ मैम, फिर उसमें क्या काम चल जाएगा?
हम्म।
नहीं मैं तो वो थोड़ा और सही, जब इतना स्ट्रगल कर लिया थोड़ा और सही मैम, फिर मैं लगी रही। 2023 के दिसंबर में मेरा कार्ड ख़त्म हो गया। फिर जनवरी में मैम मेरा फिजिकल था, उसके बाद मैंने फरवरी का मैम 1 महीने का कार्ड बनवाया ऐसे ही फ्री में ही।
हम्म। हम्म।
फरवरी तक आई मैम, 7 मार्च का फिर मेरा SSC GD का पेपर था। 7 मार्च को सोए थे, 8 मार्च की सुबह मेरा मैम ग्रुप डी का रिजल्ट आया था।
अच्छा।
तभी मैंने देखा सर ऑनलाइन थे 12 बजे तक। फिर मेरा मन था कि तभी कॉल कर दूँ, ना सर अभी सोए होंगे।
हाँ।
फिर मैंने 5 बजे देखा सर ऑनलाइन थे। फिर मैंने सर को ही बोला सर मेरा हो गया।
हाँ। हम्म।
जैसे उस टाइम पे जो मेरी कंडीशन थी, जो मेरा हौसला बिल्कुल टूटता जा रहा था, वो किसी ने नहीं फील किया सिर्फ सर के सिवाय मैम।
हम्म।
सर ने बोला कि बेटा आप तो बिल्कुल लास्ट टाइम पे बिल्कुल कमज़ोर होती आ गई थी। बस ये था कि मैम मैं इस तरीके से आती थी कि चाहे है ना क्लास में बैठ के मुझे क्लास लेनी पड़ी, लेकिन मैं सेंटर नहीं छोड़ूंगी तब तक मेरी नौकरी नहीं लग जाती।
हम्म।
मैम ये जिद थी मेरे अंदर कि मुझे नौकरी, हाँ तब तक, हाँ मैम जब तक नौकरी नहीं लग जाती मैम सेंटर पे आऊँगी।
मतलब दृढ़ निश्चय था कि मैं सेंटर पे आऊंगी ही आऊंगी, चाहे कुछ हो जाए।
सब सर बोलते थे कि ये करना है, तो मैं हर बार सोचती थी अगर ये नहीं किया तो कहीं सिलेक्शन ना हो। तो मैम जो सर बोलते थे अगर धरने पे जाना तो जाना है, टूर पे जाना तो जाना है, ये काम करना तो करना है, मैम वो काम किया है।
हम्म। हम्म।
और सर की इन्हीं बातों की वजह से, इसी गाइडेंस की वजह से आज मेरी नौकरी लगी है मैम।
हम्म।
और मैंने अपनी ज़िंदगी, अपने बच्चों की, अपनी सास की, अपने पूरे परिवार की, जैसे मेरा रिजल्ट आया मैम उस दिन दादा की तरह भी थी, घर पे ही थी मैं कल रखा, तो पापा ने बहुत प्राउड से बोला छोटी बहन को, देख Soniya ना कर दे तू भी करके दिखा दे।
हम्म। हम्म। कितना अच्छा लगता है ना उस टाइम पर।
हाँ मैम बहुत अच्छा लगता है मैम। वहाँ पे परिवार में मेरी फर्स्ट जॉब है मैम, यहाँ ससुराल में भी मेरी फर्स्ट जॉब है मैम।
मेरे तो बात है थी।
तुम्हारे घर में कोई नहीं था सरकारी नौकरी पे?
नहीं मैम आसपास में कुनबे में भी कोई नहीं है मैम, मेरी फर्स्ट ही जॉब है मैम, घर पे भी मेरी फर्स्ट जॉब है मैम।
हम्म। हम्म। तो कितनी एक्सपेक्टेशंस थी, कितने लोगों ने तुमसे सोचा था, पापा ने, सास ने, सबको था कि।
मैम सब ने, मम्मी भी बार बार में जैसे जब टूटती थी मैम, जैसे अब मम्मी ने बोला कि जब गांव वाले बोलते थे कि ऐसे ही जाती है तो घर में कलेश होता थोड़ा बहुत।
हम्म।
जैसे कई बार सर की वो क्लास में कोई बच्चा जाता था उसकी वीडियो दिखाती थी, सभी ऐसे वो भी बताते हैं कि ऐसे बोल रहे थे गांव वाले। फिर मम्मी को थोड़ा फील होता था, फिर बोलती चलो पढ़ ले, ये तो ऐसे ही कहे जाए गाँव वाले।
हम्म।
फिर थोड़ा तो वो होता है मैम, घर में अकेली रहेंगी फिर कोई है नहीं मैम, उस तरह की कंडीशन बन जाती है, सब में आती है कंडीशन।
हम्म। देखो ह्यूमन नेचर है, आदमी चिड़चिड़ा हो जाता है भाई, साल हो गया, 2 साल हो गए, कितने दिन पर।
हाँ मैम, कितने कितने दिन तक वो करे मैम, फिर वो काम करके आते हैं फिर थक जाते, फिर काम हुआ ना मिले, काम छोड़ के तब काम होता मैम।
हम्म।
मैंने अपने घर के काम को प्रेफरेंस नहीं दी, नहीं अपने बच्चों को दी जितनी अपनी पढ़ाई को दी मैम।
हम्म। हम्म
सबसे ज़्यादा अपनी पढ़ाई को प्रेफरेंस दी मैम। इसी वजह से जब मैं पे पढ़ती थी तो काम पड़ा रहता था, मैं अपनी क्लास लेती थी।
हम्म।
जब क्लासेस खत्म हो जाती थी जब उसके बाद काम करती थी।
उस कारण ईश्वर की दया से आज देखो दो दो सरकारी नौकरी तुम्हारी इच्छा में, जो मन करे तुम उसको ज्वाइन कर सकते हो, इतना ईश्वर ने कर दिया।
Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
तो ये सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई है। कई लोग कहते हैं ये मोटिवेशन, ये बच्चों को क्यों जरूरत है इनकी वीडियो बनाने की, और ये तो ये काम आती है ऐसी वीडियोस।
Yes ma'am. मैम बहुत काम आती है मैम। जैसे जब सर क्लास में कोई आ जाता था, जैसे हमारे घर में हो जाती थी भाई क्लेश वगैरह की नहीं पढ़ना नहीं पढ़ना है, तो जैसे उस टाइम पे जब मैं ये वीडियो अपनी सास को दिखाती थी, उनके मन में आता था कि कोई नहीं पढ़ा दूँ, तो मेरी वीडियो देखने के बाद क्या पता कि इसके मन में आ जाए कि मैं भी अपने बच्चों को पढ़ा दूँ।
हम्म हम्म।
तो बहुत।
हाँ, कल भी एक लड़की आई थी, वो यही कह रही थी कि मैं ना जब मोटिवेटेड लगता था ना भाई गड़बड़ हो रही है मोटिवेशन में, तो अपने जो कोई बच्चा दिखता था कि ये लग गया, और वो सुनाता था कि भाई मजदूरी करता था, कुछ नहीं था, ऐसे लग गए, तो फिर उससे उसके हस्बैंड उसके सास भी कन्विंस होते कि हाँ तू भी लग जाएगी।
Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
ये कहीं ना कहीं मोटिवेशन का काम करती हैं ये वीडियोस, क्योंकि ये रियलिटी में बहुत लोग हैं जो तुम जैसे ही होंगे, लेकिन वो टूट रहे हैं।
करती हूँ। Yes ma'am.
ये वीडियो देख के उनको लगता है यार ये कर, अगर Soniya कर सकते तो मैं भी कर सकता हूँ, मैं भी कर सकती हूँ।
Yes ma'am. Ma'am कोई भी कर सकता है, एक जिद बना लो, जिद अपने अंदर जिद बना लो कि मुझे लगना है, उसको कोई नहीं रोक सकता फिर मैम।
हम्म। तुम्हारा पूरा ग्रुप था Soniya, सारे बच्चे बहुत अच्छे थे, लगभग कितना ग्रुप कामयाब हो गया?
Yes ma'am. मैम 90% ग्रुप कामयाब है, कोई एक दो बच्चा ही रहता है। 90% में मैंने बहुत कम बोल दिया, 95% के आसपास सारा ग्रुप कामयाब है मैम।
जो रह गए वो पढ़ रहे हैं अभी,
हाँ पढ़ रहे मैम, उनका भी 100% हो जाएगा।
इस बार के एग्जाम जो इस बार नौकरियां आएंगी उसमें ले जाएंगे।
ये अब सीईटी होगा मैम, ये निकाल ले जाएंगे 2025 तक 100% निकाल ले जाएंगे मैम।
हाँ, तो कितना अच्छा लगता है ना पूरा ग्रुप हमारा लग जाए तुम्हारा।
यस मैम। उनको बोलती हूँ मैं, पर्सनली बोलती हूँ, मैं खैर छोड़ना नहीं है, बोलते हैं अब नहीं मन करता, नहीं नहीं ये अभी लगे रहो, ये तुम्हारा टाइम पीरियड मेरे अंदर भी आया था, मेरा मन करता था छोड़ने का, लेकिन ये जिद थी कि छोड़ के फिर करूँगी क्या, तो मैम यही रास्ता दिख रहा था बस, हाँ बस सर गवर्नमेंट जॉब चाहिए, और उसकी जिद थी और उसके लिए लगी रही मैम।
हम्म
वहाँ छोड़ना नहीं, जब तक नौकरी नहीं लगेगी ना तब तक सेंटर ही नहीं छोड़ना है, चाहे कुछ हो जाए।
हम्म हम्म
मैम उसी जिद की वजह से आज इतनी, मतलब जब रिजल्ट आया था मैम ग्रुप डी का, तो जो सारी सिचुएशन बनी थी मैम, पहले तो मखा पता नहीं मैं इतनी दुखी हूँ या और कोई भी इतना दुखी, लेकिन मैं सारा दुख मैम उस रिजल्ट को देखने के बाद जब लिस्ट में अपना नाम देखा, मैं सारा दुख भूल गई थी।
वो पुराना स्ट्रगल, वो परेशानियां, वो चिक चिक, वो कलेश, वो आना जाना, बड़ा मतलब एक स्ट्रगल फेज सबसे टफ होता है।
<laughs> Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
लेकिन जब हम कामयाब हो जाते हैं ना तो सबसे अच्छा फेज भी वही लगता है कि हमने देखो कितनी मेहनत से, कितनी मतलब मशक्कत करके ये नौकरी हासिल की है, मुफ्त में नहीं मिली है।
Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
बहुत लोग तो अपना खर्ची पर्ची के चक्कर में लगे रहते हैं, कोई किसी को सेट दूसरे आदमी को बैठाता है, कोई पैसे देता है, फिर उनके चेहरे पे वो चमक भी नहीं आ पाती।
Yes ma'am. नहीं मैम, जैसे ग्रुप डी में भी कुछ बच्चे लगे हुए हैं, जैसे ESM के, ESP के, जैसे स्पोर्ट्स कोटे वाले, जैसे पढ़े लिखे बच्चे का अलग नेचर होता है, उनका अलग नेचर होता है, तभी हमें पता लग जाता है देख के बच्चा ऐसा नहीं है पढ़ने लिखने
हम्म हम्म। ऐसा नहीं है भैया।
पढ़ा लिखा आदमी ना अपनी जगह पहचान हर जगह बना लेगा, और जो दो नंबरी लगते हैं ना वो अलग, उनको देख के उनके व्यवहार से, बातचीत से, भाषा से पकड़े जाते हैं कि भाई ये बिना ज्ञान के गलती से आ गए हैं।
वाला बच्चा ma'am. Yes ma'am, yes ma'am. फिर पता लग जाता है। Yes ma'am, yes ma'am,
तो वो जो इज्जत है वो देखो कमाई जाती है मेहनत करके, और तुमने वो कमा ली।
yes ma'am, yes ma'am.
तो Soniya बस बहुत अच्छा लगा तुमसे बातचीत करके। माता जी से पूछते हैं कोई संदेश देना चाहेंगे आप? बहुत सारी बुजुर्ग औरतें अपनी बहुओं को पढ़ाती नहीं हैं, तो कहती हैं बहू बिगड़ जाएगी शहर में जाएगी तो।
और मेरे तो क्या करती, कई जनी तो करती अपने गेला ना दिहाड़ी पर ले जाया करे, 600 रुपये ले आगे दोनों जने क्यों अंडा हुआ है ना, कोई तना लग नौकरी लग गए।
हाँ अच्छा। <laughs>
मैंने करती बेबे पढ़ा है पढ़ने दे, मैं तो पढ़ाऊंगी।
हम्म
मेरे तो बतेरे क्या करती, मैं तो बता करती, मैं देख नूर नु कही।
हम्म। अब उन लोगों को जलन होगी कि अरे इसकी तो बहू जो है 35-40 हजार की महीने की बन गई, 600।
अरे डी ग्रुप में लागी ना जी, डी ग्रुप में नहीं लागी थी मेरे जेठ के छोरे की बहू बोली हाँ फलानी लाग गई थी, डिकड़ी लग गई थी, इसी इसी नौकरी तो कोई ना करता, हमारे तो छोड़ का कि फलानी डकड़ी।
हम्म। अच्छा, और अब क्या कहेंगी?
हाँ अरे वे क्योंकि मेरी जेठानी तो आज तक घर तक आके भी नहीं पूछी कभी भी क्या में लागी, कित लागी, कित जाना है।
अब सबका बदल गया मैम।
हाँ
ये भी कलर की मैं मका मारा था इसका, कलर की मैं भी हो गया सी में, जब भी मैंने पूछा नहीं आई जी घर तक भी एक भाई बालक लाग गए।
हाँ, ऐसे तो सभी चिढ़ते ही हैं, अपने लोग ही सबसे ज्यादा चिढ़ते हैं।
हाँ और जी हम कबीर साहब का नाम ले रहे सत साहब का जी, हमारे मन में कति नू नहीं है कि भाई हमने कहा सबके भले में अपना भला है, परमात्मा सबका भला करे।
<laughs> हाँ सही बात है। सब मेहनत करें, मेहनत करके अपनी एक जगह बनाएं और वहां तक पहुंचे।
हाँ
अब जो मेहनती नहीं है, कामचोर है, वो सोचते हैं भाई हमारा बच्चा भी लग जाए बिना पढ़े बिना मेहनत के, तो गलत बात है ना।
ये जो दिल्ली पुलिस का देखा या हरियाणा पुलिस का देखा या कई बार उसमें हरियाणा दिल्ली पुलिस के में फिजिकल टेस्ट हो गया, 10 फुट की कूद पर रह गई।
हम्म
फिर यार रो रो रा का ही हो गया, फिर घर आकर भी मैंने छेड़ी नहीं, आकर लौट गई बेड पर। फिर मैंने सांझ ना फिर मैं ने के रहा, फिर यार रोने लगी माँ खुद पर आई, माँ कोई बात ना बेटी पढ़ ले तू, मैं काम मैं कर लूंगी, तू कितनी पढ़ ले, चाहे इतना ना लग जाए कितने साल पढ़ ले, बूझ लिए रही।
हम्म रोशनी नाम है ना आपका?
हाँ मैं काम मैं करूंगी
रोशनी जी देखो कितने इनके चेहरे की रोशनी बता रही है कि ये जो बड़ी पॉजिटिविटी से भरी हुई महिला है, और अपनी बहू को देखो बेटी से भी ज्यादा इन्होंने इतना जैसे एक तरह से संघर्ष में साथ रही।
जी, जो बेटी बना कर रखनी पड़ा है, बेटी थी वो बेटी तो अपनी जाली दो है, ये बेटी तो ये इनके पास रहना है।
हम्म। कितनी अच्छी सोच है कि अब बेटियां यही हैं, नहीं तो कुछ सास ऐसी भी होती हैं जो बहुओं को अपना कमाई का जरिया भी समझ लेती हैं, बस पढ़ाना लिखाना तो दूर की बात है, भाई काम में कि शुरू से सुबह से उठ के अपना कैसे काम में इसको लगाए रखें, पढ़ ना पाए।
हाँ यह सुबह उठती ना मैं जब भी पढ़ती पाती, शाम ने मैं 12 बजे 11 बजे उठती जब भी पढ़ती पाती, 3 बजे मैं उठती जब भी पढ़ती पाती।
हम्म हम्म हम्म
मैंने उठ कर नया अपना गर्म पानी करके पी कर मुँह हाथ धो गया पढ़ने लग जाती।
हम्म
मैं काम कराया करती बुझ लिए बैठी, मैंने करती पढ़ ले मैं कर लूंगी काम सारा, दार डोकी न्यार पूछ दिहाड़ी दूड़ी तड़के जी मैं काम करके जाती।
हम्म
मैंने करती बेटी चली जाए सेंटर में बर्तन धर जाई, आके मांजा करती मैं बर्तन, आके झाड़ू पोछा करती, आके चूल्हा लिपती, और फिर डांगर खोल के लाती, नार काटती, सर पे गठड़ी नार लाती।
हम्म हम्म हम्म। उसी मेहनत के कारण जो है ना Soniya दो दो सरकारी नौकरी तक पहुंच पाई।
हाँ फिर मैंने इस तक दिन नहीं कहीं मत पढ़ काम कर।
हम्म। नहीं, ये Soniya भी याद रखेगी हमेशा।
हाँ फिर एक आधी बार तो जी हो जाया करे थी।
हाँ, वो देखो उतनी तो थोड़ी बहुत तो चिक चिक बात वो बात है घर परिवार में तो।
हाँ एक आधी बार तो मैं कह दिया करती, मैं कहना तो सेंटर पर जाओगी भाई।
पढ़ने और ना मैं कहा पढ़ाते है ना।
हाँ हाँ
फिर कई बार फिर या कुआड़ मूंद का ना, कई बार नहीं आती ना, कवाड़ मूंद कर कमरे में बैठी बैठी पढ़े जाती।
हाँ
फिर मेरा नूरती है कदे कुछ भीतर और कुछ ना कर ले, फिर मैं कुआड़ खोल कर देखती या पढ़ती फाती।
हाँ <laughs> हाँ।
फिर अगले दिन फिर मैं जाऊँ, मैं जा बेटी।
नहीं ठीक है, आपने बड़ा संघर्ष किया, सारा काम धाम किया, दोनों बच्चे रखे, जो Soniya की जिम्मेदारी थी वो आपने बांट ली, और इसी कारण Soniya जो है।
ये बुझ लो जी, साड़ी दिहाड़ी कर करके मैंने लगाए, कोई से बेटे ने नहीं लगाई
Yes ma'am.
तो Soniya देखो, अच्छा परिवार मिला, अच्छी सास मिली।
आज तक भी। मैंने कहूँगी तू आज तक भी मांगेगी ना मैं दूंगी।
हाँ, सास अच्छी मिल गई, ये बहुत बड़ी बात है। जैसे तुम इस मामले में किस्मत की धनी हो।
जी ने खातर गड़ा मैंने कितने ले जाना है।
Yes ma'am.
भाई भगवान ने देखो अच्छा परिवार दिया, हस्बैंड, बेटे, सास,
ये मैम होता कई बार कि अच्छे परिवार में शादी हो जाए, पैसे पैसे हो, सोच अच्छी ना हो, तब क्या कर ले।
तब कुछ भी नहीं कर सकते।
यस मैम, जैसे फाइनेंशियली कंडीशन कैसी भी थी,
दो बेटी ही मेरी, कदे भी इसकी गला लड़ी नहीं, कदे भी
हम्म
लेकिन मैम सोच ऐसी थी, परिवार की सोच बहुत अच्छी है मैम
कुछ नहीं कही।
हम्म
कि मैं यहाँ तक पहुँच पाई।
हम्म।
पैसे का क्या है मैम, ये 2 दिन आगे पीछे।
अरे पैसे तो खुद कमा लेंगे, और Tata Birla Ambani बनना जरूरी नहीं है।
Yes ma'am.
एक होता है Self respect कि ये मेरी कमाई है, ये मेरी
Yes ma'am. Yes ma'am.
ये
Yes ma'am.
मेहनत की कमाई है।
उसकी गला जी मारी भी जिंदगी पार हो जाएगी सुथरी तरीका।
बिल्कुल, आपका भी अब आपका सारा जिंदगी भर का जो है सरकार तुम्हारा जो है एक तरह से खर्चा उठाएगी।
Yes ma'am.
और जो बेटा पढ़ के मजा है ना, वो कभी भी दो नंबरी की नौकरी में आ ही नहीं सकता।
Yes ma'am. नहीं मैम, बिल्कुल भी नहीं मैम.
जो कॉन्फिडेंस आता है ना योग्यता के कारण, जो चेहरे पे चमक आती है, आप जो बोलने उठने लायक बैठने लायक होते हैं 10 लोगों के बीच में, वो ज्ञान के कारण होते हैं।
Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
तो बहुत अच्छा लगा Soniya से बातचीत करके। और तो देखो हमारे बीच में Soniya थी, कितना स्ट्रगल देखा, गांव से निकली, एक छोटे से गांव से निकल कर आई एक बहू जिसकी सास ने उसको भरपूर सहयोग दिया। अपने मायके से मिले हुए पैसों को ना सूटों पे, ना लिपस्टिक बिंदी पे, ना गहनों पे खर्च किया, और अपना बहुत साधारण से कपड़े पहन के रही, बहुत साधारण तरीके से पूरा इसने 2-2.5 साल लगातार पढ़ाई पर दिए। कोई सजने संवरने का शौक नहीं था, कोई ज़्यादा खर्चीली नहीं थी। जो घर से मिलता, भाई से, पिता से या जहाँ से भी, उस सबको अपनी किताबों पर, अपनी पढ़ाई पर इसने लगाया, यहाँ की फीस भरी। और एक बार जब फीस के कारण पता चला, parimal sir बताए थे, ट्यूशन ये सेंटर छोड़ा, तो फिर सर ने कहा कि आ जा दोबारा। कुछ दिन वो बता रही थी, एक कार्ड बना इसका जिसमें फीस पे नहीं की थी कि भाई एक महीने के लिए, उस बीच में फिर इसका रिजल्ट आ गया। तो देखिए ईश्वर ना हर किसी की मदद करता है जो मेहनत करता है। कामचोरों के साथ भगवान कभी नहीं है, उनकी किस्मत कभी अच्छी नहीं निकलती, और गलती से 2-4 बार कहीं कुछ बन जाए, बात बन जाए, लॉन्ग रन में वो कामयाब नहीं होते। जिंदगी भर जो लोग मेहनत करते हैं ना, वही आगे निकलते हैं, वही चमकते हैं। तो आप रोशनी जी से मिले, एक ऐसी सास जिसने अपनी बहू का कदम कदम पे साथ दिया और अपनी बहू को पढ़ने के लिए हमेशा होता है ना कि पीछे से सपोर्ट सिस्टम, तो वो खड़ी रही। Soniya के बेटों की परवरिश में उनका पूरा पूरा योगदान रहा, और आज Soniya काबिल है, कामयाब है। करनाल इसको जाना है मंडे को, 2-2 नौकरियां जिसके हाथ में हैं। तो इसी दिन के लिए यही एक मैसेज बहुत काम करता है। अभी Soniya बता रही थी कि एक ऐसी वीडियोस मैं अपने घर वालों को दिखाती तो बड़े खुश होते थे, और फिर उनको लगता था कि हाँ हमें भी पढ़ा लेनी चाहिए। पता नहीं कहाँ किसकी ज़िंदगी में एक वीडियो से बदलाव आ जाए, इसीलिए ये वीडियो बनाई जाती हैं, क्योंकि सब लोग स्ट्रगल कर रहे हैं। स्ट्रगल के चेहरे रूप रंग अलग हो सकते हैं, स्ट्रगल हर इंसान कर रहा है। हर इंसान समाज में जो इंसान रहता है उसकी ज़िंदगी में स्ट्रगल लिखा ही लिखा है। कोई फाइनेंशियल स्ट्रगल कर रहा है, कोई इमोशनल स्ट्रगल के साथ जी रहा है, कहीं कोई किसी तरह की दिक्कत, कहीं किसी तरह की। लेकिन इस लड़ाई में कामयाब वही होगा जो लगातार अपना एक उद्देश्य बना के उस पर चलता रहेगा, अडिग रहेगा, डिगेगा नहीं, जो अपना एक टारगेट बना लेगा और उसी के लिए मेहनत करेगा। चलिए आप।
इतना पढ़ी में जी प्रेस भी नहीं करी कपड़ा का।
अच्छा।
मैं करती थारी वो बढ़िया ना तो बोला बैग लेके जाती, उसाई बैग ले है ना ता दी ना उसे बैग लेके जावा, अगर थारी वो प्रेस करती।
अच्छा, मतलब कपड़े सिंपल पहन के आती थी।
इतने इतने सेंटर में आई थी कदे प्रेस नहीं करी कपड़ा।
ये बहुत ज़्यादा सिंपल जो है लड़की थी और <clears throat> कई बार उसमें लगती थी जो है महसूस होता था डिप्रेशन सा थोड़ा सा।
मैं करती इन्हें पढ़ने का मतलब था, प्रेस करने का मतलब नहीं था। अब प्रेस करके
अभी Soniya के बारे में आप सभी लोगों ने जो है देखा सुना, babita mam ने बातचीत की। तो Soniya गारंटी बैच की स्टूडेंट थी, Soniya सिंसियर लड़की थी और जो सबसे सीनियर मोस्ट ग्रुप था ICS का, उस ग्रुप की मेंबर थी। ये इस प्रकार के जो स्टेप्स होते हैं ना, ये पहले ही आपकी कामयाबी को बुलंद करते हैं, ये पहले ही आपकी कामयाबी हो जाएगी इस बात का इशारा देते हैं। अब जो बच्चे ऐसा बनाते हैं जो पढ़ने वाले नहीं, क्लास गैप मारने वाले हैं, बीच में छुट्टियां मारने वाले हैं। अब दूसरी तरफ तुम्हारा गैप ग्रुप ऐसा है कि हर रोज़ पढ़ना है, किसी दिन तुम्हारा मन कर रहा है छुट्टी करने का तो उस पर भी कहेंगे नहीं भाई छुट्टी नहीं करनी, आना है। तो ग्रुप तुम्हें बुलाता है, फोर्स करता है पढ़ने के लिए। इस प्रकार की चीज़ें हैं। देखिए, ये वीडियो बनाने का हमारा टारगेट ये है कि अगर किसी को लगता कि भारत में बेरोजगारी है तो बेरोजगारी का समाधान ICS के पास है। अगर किसी को लगता है कि बहुत ज़्यादा बुरा हाल है तो उसका समाधान ICS के पास है। ICS तक पहुंचना आपको पड़ेगा, ICS में आना आपको पड़ेगा। जिस प्रकार से Soniya ने अपना जीवन बनाया, कल भी एक दूसरी लड़की Soniya थी, उसने भी लंबा संघर्ष देखा। 18 में वो पढ़ने आई थी, 18 से 19 तक पढ़ी, फिर लॉकडाउन आ गया, लॉकडाउन में उसने जो छोड़ दिया। फिर दोबारा जो उसने देखा कि उसकी कोई फ्रेंड थी उसका सिलेक्शन हो गया तो चलो मैं भी पढ़ती हूँ, और उस वीडियो को देख करके उसका जीवन भी बदल गया। इस प्रकार की वीडियो Soniya ने अपने घर दिखाई, दूसरे लोगों को दिखाई। तो जिन लोगों को लगता है यहाँ पर ये दिक्कत है तो इस प्रकार की वीडियोस को अपने आप देखें, दूसरों को दिखाएं। और अगर Soniya कामयाब हो सकती है, कल वाली Soniya कामयाब हो सकती है, परसों यहाँ पर वो आया हुआ था विजय, जो पहले ALM लगा, फिर बाद में वो जो है पटवारी लग गया। तो इस प्रकार से बहुत लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन को सुधारा है, अपने जीवन को बदला है, हायर लेवल पे लेके गए हैं। तो वैसे ही तुम भी अपने जीवन को बदल सकते हो। चलिए, आज मुझे इतनी ही बातें करनी है। Thank you very much.
और ICS में सुबह 9 से 4 का बैच चला हुआ है। स्पेशल है ये CET को टारगेट करके। जो बच्चे इसमें पढ़ेंगे और जुड़े रहेंगे, पूरा दिन साथ रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, 100% CET के टॉपर्स में उनका नाम होगा और 2025 नौकरियों को भर भर के लेके आएगा। जिसका CET में अच्छे नंबर होंगे वो सारे फॉर्म भर पाएंगे और जो फॉर्म भर पाएंगे वही नौकरी लग जाएंगे। तो 2025 नौकरियों को लेकर आने वाला साल है, लेकिन 24 में अगर आप CET अच्छे तरह से तैयार नहीं करेंगे तो फिर 25 आपके लिए वेस्ट है। तो आने वाले साल को अपनी नौकरी का, सरकारी नौकरी का साल बनाना चाहते हैं तो अब मेहनत कीजिए। ICS में 9 से 4 का जो बैच चल रहा है, जितने स्टूडेंट्स तक ये मैसेज आए, उस जो पढ़ रहे हैं अभी, उन लोगों को बेटा बहुत मेहनत करनी है। और हर लड़की Soniya की तरह कामयाब हो सकती है, हर लड़का विजय की तरह कामयाब हो सकता है। बस संघर्ष करना है अपने आप से। जब आपका मन आपको कहे ना कि बस बहुत हो गया अब नहीं पढ़ना, तब खुद से लड़ना है कि नहीं, मुझे नहीं छोड़नी पढ़ाई जब तक मेरा सिलेक्शन ना हो जाए।
इस हफ्ते के 3-4 बच्चे जितने भी आए सबका, इस हफ्ते जितने भी बच्चे आए सबका जो है 4, 5, 6 साल का संघर्ष है। इन लोगों ने जीरो लेवल से कहे तो बिल्कुल नेगेटिव लेवल से यहाँ आकर के पढ़ाई शुरू करी और सिलेक्शन तक उसको लेकर के गए। ये बहुत बड़ी बात है। तो आप लोग जो है संघर्ष से ना भागें, पढ़ने से ना भागें। जितने लोग बीच में टूट के चले गए आज वे बेरोजगार हैं, और जितने लोग जुड़े रहे आज वे नौकरी में हैं। तो आपको नौकरी लगने तक जुड़े रहना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। ICS से अधिकतर बच्चे सिलेक्ट हुए हैं। हर जगह पर जाकर के ICS का बहुल्य आपको मिलेगा। ICS के स्टूडेंट्स वहां पर जो है मेजोरिटी में मिलेंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
बस आज के लिए इतना ही। तो इस तरह के जब भी केसेस आएंगे जो हमें लगता है कि ये किसी की ज़िंदगी में बदलाव लाने के लिए कहानी के रूप में इसको इस्तेमाल कर सकता है, कोई भी इंसान अपने घर वालों को दिखा सकता है, तो फिर ऐसे लोगों के वीडियोस को हम एज इंटरव्यू मान लीजिए, एक मोटिवेशनल इनकी तरफ से कि ये किन हालातों से संघर्ष करके बाहर निकले, और ऐसे लोगों के जीवन से एक उदाहरण हर कोई ले सकता है कि आपके हालात खराब हो सकते हैं, लेकिन Soniya ने क्या कहा, इनकी सास ने क्या बताया कि किराए के पैसे भी नहीं होते थे। तो बेटा उतने जीरो से निकल के और फिर दो दो सरकारी नौकरियों में कंफर्म, मतलब ज्वाइनिंग होना, दो में ज्वाइनिंग है, पास तो पेपर बहुत सारे हुए, दो के तो 12 पेपर क्लियर हैं Soniya के।
12 पेपर क्लियर हुए।
आप इमेजिन करो तैयारी कितनी तगड़ी थी कि 12 एग्जाम क्रैक कर गई लड़की, फाइनल सिलेक्शन ले गई दो में। तो जितने स्टूडेंट्स तक ये बात पहुंचे, पढ़ते रहिए, खुश रहिए और अपने टारगेट पे ना लगे रहिए, छोड़ना नहीं है। जब तक हम इसको क्लियर ना कर लें, जब तक हमारे हाथ में नौकरी ना आ जाए, तब तक हम इसको छोड़ेंगे नहीं। चलिए, thank you.